Kanpur में भले ही कुशाग्र के हत्यारे गिरफ्तार हो गए हैं, लेकिन इस प्रकरण से अभी भी लोगों में रोष व्याप्त है। सोमवार को पुलिस कमिश्नर कार्यालय पहुंच के मृतक कुशाग्र के पड़ोसी, कई व्यापारी और कुशाग्र के मामा ने पुलिस कमिश्नर से मिलकर ये मांग की कि इस मामले में कोई भी कोताही न बरती जाए। हालांकि आरोपियों को गिरफ्तार करने के बाद से लगातार आरोपियों से पूछताछ करके पुलिस साक्ष्य मजबूत कर रही है, जिससे कि आरोपियों को कोर्ट द्वारा भी किसी हाल में न बख्शा जाए। मीडिया से बातचीत करते हुए भारतीय उद्योग व्यापार मंडल के प्रदेश महामंत्री ज्ञानेश मिश्रा ने बताया कि उन्होंने पुलिस कमिश्नर से मिलकर आरोपियों के खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्यवाही करने की मांग की है और मामले को फास्ट ट्रैक कोर्ट में डालकर मुकदमा चलाने की भी मांग की है।
सर हमारी मांग क्या थी, हमारी प्रार्थना है सर, हत्यारों को फांसी हो सर, फास्ट ट्रैक में कोर्ट केस चले और जल्दी से जल्दी उनको फांसी हो। मैं जनता से भी अनुरोध करना चाहता हूँ इस कठिन समय में इस केस के लिए सर आगे आगे खड़े हो और बहुत जोर तरीके से फांसी की मांग की जाए और जल्द से जल्द उन हत्यारों को फांसी दी जाए। चरित्र हनन जो बच्चे का किया जा रहा है ये बंद हो।
पुलिस जांच से आप संतुष्ट हैं?
सर क्या कह सकते हैं, पुलिस जो कह रही है संतुष्टि ही कहेंगे।
देखिए, 31 अक्टूबर को एक छोटा सा 17 साल का बच्चा, उसके साथ जो मिस हैपनिंग हुई उसकी हत्या कर दी गई। और ख़ास करके समाज में शिक्षक को गुरु की तरह माना जाता है, उस गुरु के वजह बनी उस हत्या का कारण, और वो खुद उसमें संलिप्त थी उस लड़के के साथ जो उसका प्रेमी कहा जा रहा है। लगातार पूरे Kanpur में एक माहौल है, छोटे से बच्चे की हत्या के खिलाफ एक माहौल है। हालांकि पुलिस ने 24 घंटे के अंदर उसको पकड़ लिया उन लोगों को, लेकिन आक्रोश है, एक माहौल है। और सबसे बड़ी बात, उस बच्चे का चरित्र हनन किया जा रहा था, चाहे सोशल मीडिया पे हो, किसी की भी गलती रही हो, लेकिन वो हम लोगों ने आज कमिश्नर साहब से मिले, यही कहा कि बच्चे का चरित्र हनन न किया जाए, आपकी तरफ से या कहीं से भी हो रहा हो उसको रोका जाए। जबकि पुलिस ने स्पष्ट कर दिया है कि 2 दिन पिछले महीने में 51 बार जो कॉल की बात आई थी वो गलत है। उन्होंने आज भी कहा कि वो गलत है, हम किसी भी ऐसे गलती नहीं करेंगे जो बात हुई भी ना हो। और अगर बच्चा हमारे बीच में नहीं रहा है, नहीं है, तो हम हर हाल में कोशिश करेंगे कि इस तरह की बात कोई ना कही जाए, ना हो। दूसरी बात कि फांसी की सज़ा, हमारे साथ उनके कुशाग्र के मामा भी हैं, उनके पड़ोसी भी बहुत सारे हैं, सबने बताया कि बच्चा केवल स्कूल जाता था, स्कूल से घर, सुबह पूजा करता था, घंटी की आवाज़ पूरे मोहल्ले को सुनाई देती थी। इसलिए इस तरह से कोई बात ना आवे जो बच्चे के चरित्र के बारे में कही जाए। दूसरी बात, कमिश्नर साहब ने यही कहा कि फांसी की सज़ा की जो भी हम पैरवी कर सकते हैं, जितनी जल्दी चार्जशीट की हम लोगों ने बात करी कि 15 दिन में चार्जशीट लगा दी जाए, उन्होंने कहा हम बहुत जल्दी करेंगे, कहीं कोई चूक ना हो, इसलिए 15 दिन का कमिटमेंट नहीं कर रहे हैं, लेकिन बहुत जल्दी करेंगे और फांसी की सज़ा के लिए पूरी पैरवी करेंगे।
आश्वासन क्या मिला कमिश्नर साहब वहाँ से?
कोर्ट का काम है, लेकिन पूरी पैरवी हमारी तरफ से सख्त होगी कि फांसी की सज़ा उन तीनों लोगों को हो जो इसमें शामिल है।